Hey everyone, very warm welcome to all of you. Welcome to TEACHING PATHSHALA और मैं हूं आपकी एजुकेटर ज्योति। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू को शेयर करने वाली हूं और समहाउ जो है ये इशू हम बहुत लंबे टाइम से फेस कर रहे हैं, वो है CSIR EXAM का ना होना। ओके, तो जैसे कि आपको पता है, हम लोग ऑलरेडी पिछले एक से दो महीने से ही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि CSIR अपडेट दे देगा, अपडेट दे देगा, बट नो न्यूज़, ना ही कुछ अपडेट आया है। डेट तो बहुत दूर की बात है, कुछ अपडेट भी नहीं दिया गया है कि वो कब सोच रहे हैं, ना ही उन्होंने इस चीज़ को लेकर अपडेट दिया है कि वो नेक्स्ट डेट कब सोच रहे हैं निकालने की। ठीक है, सिर्फ लास्ट जो ट्वीट आया था वो उसमें सिर्फ उन्होंने ये मेंशन कर दिया था कि दो महीने पहले जो है हम बता देंगे एग्जाम के बारे में, बिकॉज उनको अभी फ़िलहाल में कंडीशन स्टेबलाइज नहीं लग रही है। लेकिन बात अब यहाँ पे ये आती है कि ऑलरेडी जब मैक्सिमम एग्जाम हो चुके हैं, BARC हो चुका है, GAT B हो चुका है, DBT का एग्जाम हो चुका है, ICMR का एग्जाम हो चुका है, इतने सारे एग्जाम अलग अलग SET एग्जाम हो चुके हैं, तो इन सब एग्जाम को लाइक कंडक्ट करवाने में ऑब्वियसली चाहे हम किसी की भी बात करें, सभी के लिए रिस्क उतना ही लाइक रिस्क जो है उतना ही ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन CSIR ने सिर्फ ये बात कह के जो है हाथ झाड़ लिया है कि उनको कंडीशन स्टेबलाइज नहीं लग रही है। तो फाइनली जो है uh, बहुत से डिफरेंट एजुकेटर्स बोल लीजिए एंड स्टूडेंट कम्युनिटी, हम सब ने मिलकर ये डिसाइड किया है कि कल जो है तीन अक्टूबर को सुबह में ग्यारह बजे जो है हम एक ट्वीट करेंगे जिसमें कि हम CSIR और बाकी सारे जो डिपार्टमेंट है उन्हें हम टैग करने वाले हैं, और इस चीज़ के लिए कि हमें भी CSIR से रिलेटेड अपडेट चाहिए कि कब वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के बारे में सोच रहे हैं। इनफैक्ट एक रफ एस्टिमेशन चाहिए कि कब हम डेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि this is actually very much frustrating for all the students कि पढ़ रहे हैं लेकिन एग्जाम का कोई नामो निशान नहीं है कि वो एग्जाम कब होगा, कब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी सब बहुत से ऐसे मैटर हैं जो कि अभी भी मतलब फिलहाल में जो है पेंडिंग पड़े हुए हैं कि सीट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, एज लिमिट का क्या होगा, और भी बहुत से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि हर बार जो है सवाल बन के हमारे सामने आता है और हम भी क्लूलेस रहते हैं because we also don't know. जब CSIR इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहता है तो हम एजुकेटर्स अब उस बारे में क्या कह सकते हैं, because CSIR know much better than us कि उनके डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है, वो किस चीज़ के बारे में क्या सोच रहे हैं। तो फाइनली हमने एक इनिशिएटिव लिया है, क्योंकि कुछ भी चीज़ हम करते हैं तो अकेला एक इंसान करेगा तो वो उतना इफेक्टिव नहीं रहता है गाइस, ठीक है। तो finally we have decided, like we means there are different educators from you know physical sciences, chemical sciences, और इसके अलावा जो है मैं चाहती हूँ कि लाइफ साइंस के स्टूडेंट भी जो है समहाउ इसमें अपना पार्टिसिपेशन दिखाएं।
तो कल यानी संडे को थर्ड ऑफ अक्टूबर को जो है ग्यारह बजे आप जो है ट्वीट कर सकते हो, और जिसके लिए मैं टैग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी कि आप किस किस को टैग कर सकते हो और अपने इशू को जो है वहां पर मेंशन कर सकते हो कि आपको भी CSIR की डेट चाहिए, आपको भी रीसेंट अपडेट चाहिए कि क्या प्लान कर रहा है CSIR for the upcoming exam. क्योंकि we know कि जिस you know जिस लेवल पे ये एग्जाम होता है और जिस कैटेगरी के स्टूडेंट्स इस, इस एग्जाम को भरते हैं, बहुत से स्टूडेंट की बहुत से फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रही हैं, सबका अलग अलग स्टूडेंट का एक मेंटल स्टेटस जो है पूरा का पूरा डिसबैलेंस हो चुका है। तो there are so many different issue, ये तो बहुत छोटे मोटे से इशू हैं, लेकिन ये इशू सिर्फ बढ़ते जा रहे हैं, खत्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो फाइनली ये एक इनिशिएटिव लिया गया है, लेकिन कोई भी इनिशिएटिव बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट तभी डालता है जब वो इंटेंसिफाई होता है, और वो इंटेंसिफाई तब होता है जब उसमें पार्टिसिपेट करने वाले स्टूडेंट्स या पार्टिसिपेट करने वाले जो ऑडियंस होती है वो बढ़ती है। तो बाकी सब डिपार्टमेंट के स्टूडेंट जो हैं समहाउ इसमें इनिशिएटिव, इस इनिशिएटिव के लिए जो है अपना पार्टिसिपेशन दिखा ही रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ लाइफ साइंस के स्टूडेंट भी जो हैं इसके लिए पार्टिसिपेशन दिखाएं। तो ये स्टेप कितना ज़्यादा यूजफुल रहेगा ये तो पता नहीं है, बट वही है कि यूजफुल रहेगा नहीं, नहीं यार नहीं रहेगा, ये सोचकर जो है हम समहाउ हाथ पे हाथ धरे हुए बैठ नहीं सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि इस बार ऐसा मौका है कि हम सब एक साथ मिलकर जो है कुछ एक ऐसे स्टेप्स ले सकते हैं जो कि माइट बी और माइट not be effective, इसके बारे में हमें नहीं पता है कि इसका रिजल्ट क्या होगा, लेकिन हम कोशिश भी ना करें ये भी I think बेट मतलब कि you know एक अच्छा डिसीजन नहीं होगा। तो मैं चाहती हूँ कि आप सभी जो है इस कोशिश में हम लोगों का साथ दें, और मैं उम्मीद करती हूँ कि होपफुली जो है हमारी आवाज़, हमारी बात जो है CSIR तक पहुँचे और वो कुछ हमें एटलीस्ट अपडेट ही सही कुछ तो बताए एटलीस्ट। अभी एकदम वो शांत बैठ चुका है CSIR, कुछ भी बताने का नाम नहीं ले रहा है, लेकिन कुछ तो एटलीस्ट बताए ताकि हमें कहीं से तो होप जगे कि हाँ what we should plan for the next step. Okay, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जो हैं इस सब में हमारा साथ देंगे। लेट्स होप कि आपका एग्जाम जो है जल्द से जल्द कंडक्ट करवा दिया जाए। Thank you so much everyone.